ओके एवरीवन, देखिए अब यहाँ पे टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं हम, निश्चित समाकलन की गुण,
ये वो नीचे नजर आई
निश्चित समाकलन के प्रगुण। मतलब यहाँ पे जो प्रॉपर्टियाँ इस्तेमाल होती हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन में, उनको हम यहाँ पे देख रहे हैं और कैसे लगाएँगे वो भी आपको बताएँगे। निश्चित समाकलन की प्रॉपर्टियाँ। सबसे पहली प्रॉपर्टी आपके पास में, अगर आपके पास में ए से लेकर के B f x d x है, तो चाहे आपके पास वेरिएबल एक्स का हो, चाहे आपके पास वेरिएबल कोई भी हो, टी का, जेड का, कुछ भी हो, बस अगर लिमिट सेम रहेगी तो आपके पास ये एफ जेड ले लो और डी जेड ले लो, या एफ जेड ले लो, एफ टी ले लो, डी टी ले लो, सभी वैल्यू क्या आएँगी, समान आएँगी। मतलब वेरिएबल बदलने से डेफिनेट इंटीग्रेशन के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। क्यों? क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रेशन का मान एक कांस्टेंट आता है। क्या आता है भाई साहब? कांस्टेंट। एक्स से मुक्त रहता है, जेड से मुक्त रहता है, टी से मुक्त रहता है, और जिसमें वेरिएबल है ही नहीं तो काय का फर्क पड़ेगा भाई। तो इसलिए हमेशा इसका आंसर क्या आता है, कांस्टेंट। ठीक है ना, मतलब वेरिएबल बदल लो या कुछ भी हो, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो जैसे मैं एग्जांपल बोलूँ, जीरो से लेके pi by two x log sine x, ये है एक्स लॉग साइन एक्स है, और यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो से लेके pi by two t log sine t. बताइए अगर इसका मान आपके पास पाँच आ रहा है तो इसका मान भी कितना आएगा, पाँच ही आएगा, है ना। फॉर एन एग्जाम्पल आता नहीं है पाँच, मान लिया अगर इसका मान पाँच आ रहा है तो इसका भी कितना आएगा, पाँच ही आएगा। बस वेरिएबल का फ़र्क है, ये इसमें टी वेरिएबल है और इसमें एक्स वेरिएबल है। इसको बोलते हैं चेंज ऑफ वेरिएबल प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं? चेंज ऑफ वेरिएबल प्रॉपर्टी। ये हो गया, ठीक है, चर प्रतिस्थापन प्रगुण। दूसरा प्रॉपर्टी की बात करता हूँ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दूसरी प्रॉपर्टी वो ये है, अगर आपके पास कोई इंटीग्रेशन है जीरो से लेके एफ तक की लिमिट है, जीरो से लेके ए तक की लिमिट है एफ एक्स डी एक्स, तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें प्रतिस्थापित कर सकते हैं जीरो से लेके ए, एक्स की जगह पे क्या भेज दो भैया, ए माइनस एक्स और डी एक्स, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। जीरो से लेके a f x d x equal to zero से लेके एफ ए माइनस एक्स। अब मैं बताऊं ये प्रॉपर्टी कहाँ पे यूज़ होगी भाई, 95% इस प्रॉपर्टी का यूज़ होता है पूरे चैप्टर में। पहली चीज़ तो ये है, जीरो से लेके ए तक की लिमिट दिख जाए मतलब 100% यही प्रॉपर्टी आपको इस्तेमाल होनी है। और यदि आपको कहीं पर जो है आपके पास जो है कहीं पर आपके पास में यदि ये आपको दिख जाए कि एक तरीके से जीरो से लेके पाई बाई टू, जीरो से लेके पाई बाई टू, तब तो सोचना ही नहीं है, इसका मतलब इसी प्रॉपर्टी के लिए क्वेश्चन बना हुआ है। सोचना भी नहीं आपको, टाइम ही नहीं देना है, इसी प्रॉपर्टी के लिए क्वेश्चन बना है जीरो से पाई बाई टू के लिए। नेक्स्ट प्रॉपर्टी का डिस्कशन करते हैं। देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजन जो आपको इस प्रॉपर्टी को लेकर के है कि ए से लेके बी वाली प्रॉपर्टी हम कैसे पहचानेंगे कि ए से लेकर के b f x d x equal to a से लेके b f t d t.
ये ऐसा है कि मान लो आपने अपने क्वेश्चन में कुछ चीज़ों को टी के इक्वल मान लिया, मान लो कोई एक्स का फंक्शन था x square plus x plus something something, उसको आपने क्या मान लिया, टी मान लिया। तो चलते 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 आपका क्वेश्चन मतलब मान लो पूरा टी में बदल गया, बदल जाएगा ना। और किसी मोमेंट पर आप देखते हो कि जो आपका फंक्शन है वो एज इट इज रिपीट हो रहा है बट टी के वेरिएबल में, मतलब ए से लेके बी क्या था आपका F x D x, F x A से लेके B F x D x था, बट किसी मोमेंट पर आपको दिख रहा है और इसको आपने क्या लेके चले थे, आई, क्या लेके चले थे, ये आपका मेन फंक्शन था।
I I
और आपके पास किसी मोमेंट पर आपको दिख रहा है कि ए से लेकर के B F T D T आ गया है, एफ टी डी टी आ गया है। तो आप इसको सॉल्व मत करने लग जाओ, इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू सेम होगी, मतलब यहाँ पर क्या रिप्लेस कर दो, आई, क्योंकि उसको भाई वो तो दोनों सेम है, डेफिनेट है।
I
तो ये बिल्कुल मिड कहीं पर क्वेश्चन में बीच में इस्तेमाल होगा, जहाँ पर आपका वेरिएबल चेंज हो जाएगा तो आप उसकी वैल्यू मेन फंक्शन के इक्वल रख दीजिए बस, ठीक है ना। अब देखिए अगली बात करते हैं, अगली प्रॉपर्टी। अगली जो प्रॉपर्टी है वो अभी देखा आपने पहली प्रॉपर्टी, इसी से मिलती जुलती है। जीरो से लेके A F x D x की जो प्रॉपर्टी है, इसमें आपने क्या यूज़ किया, जीरो से लेके A f of a minus x d x, मतलब क्या किया, इसको जोड़ा, इसको जोड़ा और इसको माइनस किया। लोअर लिमिट upper लिमिट, अब लोअर लिमिट जीरो है तो zero plus a minus x कितना आएगा, zero plus a minus x, भाई क्या बनेगा, ए माइनस एक्स ही बनेगा।
X A minus
तो अपन ने f a minus x use कर दिया कि एक्स की जगह आप ए माइनस एक्स रिप्लेस कर दो तो कोई फर्क पड़ता नहीं है।
नहीं
आगे देखो, अगर आपके पास लिमिट स्टार्ट है ए से और यहाँ पर है बी, क्या है यहाँ पर बी, और एफ एक्स डी एक्स आपके पास है, तो कैसे सॉल्व करोगे इसको। अभी यहाँ पे जीरो था ना, तो जीरो का फर्क नहीं पड़ा था, बट अब फर्क पड़ जाएगा ए प्लस बी और माइनस का एक्स।
X
तो ये क्या बनेगा अपने पास, ए से लेकर के बी और f of a plus b minus का एक्स डी एक्स, ये होगा इसका।
B X D X
इसको इस तरीके से ये प्रॉपर्टी लगाएंगे। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा सर ये प्रॉपर्टी हम कब लगाएंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि ये प्रॉपर्टी हमें लगाना है। तो एक चीज़ तो ये है, देखो मान लो नीचे लिखा है पाई बाई सिक्स और ऊपर लिखा है पाई बाई थ्री। मजे की बात देखो पाई बाई सिक्स है, पाई बाई थ्री है, और यहाँ पर कोई फंक्शन साइन का है, कॉस का है, टेन का है, कॉट का है, तो आपको एक चीज़ पता होगा कि इन दोनों को जोड़ करके कितना मिलता है, नाइन्टी। कितना मिलता है, pi by six plus pi by three कितना होता है, पाई बाई टू होता है।
ninety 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 yes
तो ये बन जाएगा, मान लो जब आप प्रॉपर्टी लगाओगे तो ये बन जाएगा साइन ऑफ दोनों का सम माइनस एक्स, मतलब नाइन्टी माइनस एक्स। बोले यस और नो। और ये सॉल्व होने की दम तो रखता है भाई।
yes sir
तो मतलब जब आपके पास ये चीज़ें हों तो आप पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री तक की लिमिट हो तो बिना सोचे आप ये वाली ट्रिक लगाइए। दूसरा कहाँ पर लगेगी ये ट्रिक, ये मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ। मान लीजिए आपके पास ये ए से लेके बी है और आपके पास फंक्शन कुछ ऐसा आ रहा है कि ये एक्स है और यहाँ वन माइनस एक्स है, समझ में आया ना? मतलब एक बार x अकेला हो और एक बार किसी के साथ में हो, एक बार किसी के साथ में हो, वन प्लस एक्स हो, वन माइनस एक्स हो, थ्री माइनस एक्स हो, थ्री प्लस एक्स हो, तो आप पक्का देखना यही वाली आइडेंटिटी लगेगी उस समय ए और बी वाली।
सात।
क्लियर है ना? जब आपके पास एक्स हो और साथ में वो किसी से जुड़ रहा हो या किसी से माइनस हो रहा, मतलब एक्स जो है दो बार फंक्शन में रिपीट होगा। अच्छा, हो सकता है कई बार क्वेश्चन ने मल्टीप्लाई करके कर दिया हो तो आप कंफ्यूज हो जाओ। जैसे इसी को मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो ए से लेके बी एक्स इंटू कितना हो गया, थ्री एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर। तो आपकी जिम्मेदारी है उस समय आप उसको एक्स को अलग करो, ए से लेके बी आप एक्स को अलग करोगे तो क्या दिखेगा आपको, three minus x d x.
X four three minus
अब इसके बाद ये प्रॉपर्टी आप लगा लोगे तो बड़े आराम से हल हो जाएगा। आपकी बुक में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, जीरो से लेके कुछ कुछ दिया है और यहाँ पे दिया है एक्स और यहाँ पे दिया है वन माइनस एक्स या फाइव माइनस एक्स, टू से लेके थ्री और यहाँ पे दिया है फाइव माइनस एक्स।
एक्स ज़ीरो से वन दिया है।
ठीक है, वो भी है, वो जीरो से वन में तो भाई आपकी एफ एक्स लग जाएगी सिंपल, वो तो जीरो से वन में तो आपकी एफ एक्स डी एक्स लग जाएगी। जीरो से लेके वन की बात करोगे तो इसमें f of a minus x use हो जाएगी, हो जाएगी नहीं होगी? हाँ, और थोड़े बड़ा वाले की बात करोगे तो ये आपकी वाली यूज हो जाएगी, ठीक है ना। चलो अभी क्वेश्चन आएगा तो उस पर डिटेल में बात करेंगे, अभी तो केवल मन में बैठा लो कि अगर इस तरीके से कोई जोड़ी बन रही हो एक्स की और ए माइनस एक्स की, एक्स की या a plus b minus x की, तो आपको ये क्वेश्चन बनाना है।
बना।
बोलो क्लियर?
यस सर
अच्छा एक चीज़ और बताऊं, देखो ध्यान से, दो और तीन कितना होता है?
पाँच।
पाँच। देखो इस क्वेश्चन को देखो, ये बिल्कुल प्रॉपर इसी से सॉल्व होगा। इधर पे क्या बैठा बैठा एक्स, और ध्यान से देखो ये क्या बैठा है, दो प्लस तीन माइनस एक्स, हाँ या ना?
एक्स बैठा
तो इन दोनों की भूमिका आपको समझ में आई कि नहीं आई?
यस
आ गई ना? तो ये दो और तीन पाँच, जहाँ पर रिश्तेदारी में दोनों जुड़ करके साथ में बैठे होंगे वहाँ पे ऐसा कुछ होगा, तो ये प्रॉपर्टी लग जाएगी। चलो अगली प्रॉपर्टी की बात करते हैं। अगली प्रॉपर्टी जो है <clears throat> ये आपको मैंने बता दिया। <clears throat>
ज़ीरो टू ए वाली सर।
हाँ, अब जीरो से टू ए वाली के पहले दो तरीके के फंक्शन डिस्कस करते हैं, types of function. Types of function भाई, टाइप्स ऑफ फंक्शन दो प्रकार के फंक्शन होते हैं। एक फंक्शन कहलाता है इवन फंक्शन और दूसरा फंक्शन कहलाता है ओड फंक्शन। तो इवन फंक्शन क्या होता है? ऐसा फंक्शन जिसको हम x देते हैं और माइनस एक्स देते हैं। पहले देख लो ये कोई फंक्शन है, पहले ऐसा समझो, क्योंकि आपको मैं बोलूँगा कि माइनस एक्स देते हैं तो दिक्कत बन जाएगी।
सर रेजर का
देखिए, तो मैं बात कर रहा था कि अगर आपके पास दो तरीके के फंक्शन होते हैं, एक होता है ऑड फंक्शन और एक होता है इवन फंक्शन और ऑड फंक्शन। इधर मैंने इवन लिया है और इधर मैंने ऑड लिया है। पहले एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लो आपके पास एफ एक्स इक्वल टू है एक्स की पावर फोर प्लस एक्स का स्क्वायर, ठीक है।
अब आप क्या करते हो, यहाँ पर आप एक बार वैल्यू टू पे निकालते हो, एक बार माइनस टू पे निकालते हो। आपने एफ ऑफ टू पे वैल्यू निकाली तो टू की पावर फोर कितना हो गया, सोलह, और टू की पावर टू कितना हो गया, फोर, सोलह और चार कितना हुआ, बीस हो गया।
सोलह
और आपने एफ ऑफ माइनस टू पे वैल्यू निकाली तो माइनस टू की पावर फोर भाई माइनस को और माइनस टू की पावर टू, तो ये भी कितना आएगा, बीस आएगा। तो आपने देखा कि चाहे फंक्शन को मैं माइनस टू खिलाऊं या फंक्शन को मैं प्लस टू खिलाऊं, वैल्यू क्या देता है, सेम देता है। तो जनरली इस फॉर्म में मैं इसको बोल सकता हूँ कि अगर f minus x equal to कितना है, एफ एक्स, मतलब फंक्शन की निगेटिव इनपुट पर वैल्यू जो आ रही है वो पॉजिटिव इनपुट पे वैल्यू के इक्वल आ रही है। बोलो यस और नो, मतलब f minus x equal to f x है। तो ऐसे फंक्शन को जिसमें एफ माइनस एक्स और एफ एक्स इक्वल आए, ऐसे फंक्शन को आप बोलते हैं ऑड फंक्शन। क्या बोलते हैं?
फिर इवन
इवन फंक्शन, बिल्कुल सही। ऐसे फंक्शन को आप क्या बोलेंगे? इवन फंक्शन, क्योंकि एफ माइनस एक्स की वैल्यू जो है एफ एक्स के इक्वल आ रही है। एक बात। दूसरा ऑड फंक्शन देखते हैं। ऑड फंक्शन क्या फंक्शन होता है? अगर आपके पास आपने पहले फंक्शन ले लो एफ एक्स इक्वल टू मान लो आपने ले लिया एक्स प्लस एक्स की पावर फाइव, ठीक है ना, एक्स प्लस एक्स की पावर फाइव या एक्स की पावर थ्री ले लो, कुछ भी ले लो। तो यदि आप मान लो आपने यहाँ पे एक्स की वैल्यू ले रहे हो वन, क्या ले रहे हो, वन, तो चलो जी यहाँ पे एक्स की वैल्यू आपने वन ले ली है, तो एक्स की वैल्यू वन लेने पर देखिए वन और प्लस कितना वन, आंसर कितना आ गया, टू आ गया। और एफ की वैल्यू माइनस वन लीजिए, एक्स की वैल्यू, तो ये माइनस वन और माइनस वन की पावर फाइव कितना हो जाएगा, माइनस वन, तो कितना आया माइनस टू, मतलब एफ ऑफ माइनस एक्स जो है वो निगेटिव साइन छोड़ रहा है बाहर और माइनस ऑफ एफ एक्स बन गया।
minus
ऐसे फंक्शन को जो निगेटिव साइन बाहर उगल देता है, ऐसे फंक्शन को आप क्या बोलते हैं, ऑड फंक्शन। इसने निगेटिव साइन बाहर उगल दिया है तो इसको क्या बोलते हैं, ऑड फंक्शन। देखिए तो अपने पास जैसे साइन एक्स है, जैसे एग्जांपल में बोलूं आपके पास f x equal to sine x है, ठीक है। अगर आपको एफ माइनस एक्स खिलाते हो तो ये क्या देगा, साइन माइनस एक्स, और आप जानते हो कि साइन माइनस एक्स कितना होता है, माइनस साइन एक्स, मतलब f minus x equal to हो जाएगा माइनस, और ये साइन एक्स क्या था, एफ एक्स था, क्या था ये, एफ एक्स।
minus
तो साइन एक्स एक कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन। अब जरा इसके ग्राफ से समझने की कोशिश करो कि इसका ग्राफ क्या कहता है। ये ग्राफ बहुत कुछ कहता है जिससे आपको ये प्रॉपर्टी का फीलिंग आ जाएगी। अगर आप इसका देखो ग्राफ, तो ये ग्राफ आगे की तरफ इधर जाता है और ये ग्राफ पीछे की तरफ इधर जाता है, ठीक है ना। अगर आपने लिमिट सेट करी है माइनस पाई बाई टू से लेके प्लस पाई बाई टू और आप इसमें साइन एक्स का इंटीग्रेशन कर रहे हो, ये देखो, तो ये आपके पास में माइनस पाई बाई टू और ये आपके पास में कितना है, प्लस पाई बाई टू, इधर थोड़ा आएगा प्लस पाई बाई टू। ये देखिए जितना एरिया ये नीचे शेड करेगा उतना एरिया कैसा शेड करेगा, ऊपर। तो ऊपर का एरिया मान लो प्लस वन होता है तो नीचे का कितना होगा, माइनस वन, और दोनों को जोड़ोगे आप दोनों को अगर आप इसके साइन के साथ जोड़ोगे तो आंसर कितना हो जाएगा? ज़ीरो। मतलब माइनस वन और प्लस वन, आंसर कितना आएगा भाई साहब? ज़ीरो। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का टोटल इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा? ज़ीरो। इसलिए ऑड फ़ंक्शन में कोई भी ग्राफ होता है उसका इंटीग्रेशन कितना होता है? Zero. Within the same limit आपके पास में, आपके पास within the same limit odd function है माइनस ए से लेके प्लस ए, और आपके पास कोई ऑड फ़ंक्शन है, ये अगर ऑड है तो बोलो आंसर कितना आएगा? ज़ीरो। कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आंसर आ जाएगा ज़ीरो। बोलिए डन। चलिए, हाँ हाँ, देखिए मैं, मैं मैंने यहाँ पे एरिया निकालने की बात नहीं करी, मैंने इंटीग्रेशन बस बोला है।
लेकिन जैसा अभी आपने पिछले में समझाया तो वहाँ पे तो मॉड ले लेते हैं।
मैंने ये नहीं कहा है कि एरिया निकालो, मैंने इंटीग्रेट करने को बोला है। अगर इस क्वेश्चन में कहा होता find the area, find the area, तो हम क्या करते हैं, नीचे वाले को भी मॉड लेके करते हैं, क्योंकि एरिया निकालना मतलब नीचे के एरिया को भी क्या कर कैलकुलेट करो प्लस, है ना। बट इंटीग्रेशन ये नहीं जानता कि आप एरिया निकालने की बात कर रहे हो। अगर आप इंटीग्रेशन से एरिया निकालना है तो फिर आपको वहां मॉड लगाना पड़ेगा। बट अगर आपको केवल प्योर इंटीग्रेशन दिया है तो आप ये समझ जाइए, ठीक है ना। क्लियर हो गया। जैसे कल एक क्वेश्चन मैं करा रहा था आईआईटी वाले बैच में, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आया था, एस इस टाइप का क्वेश्चन आया था। देखो क्वेश्चन ये था कि आपके पास में लिखा हुआ था जीरो से लेके उन्नीस पाई, जीरो से लेके उन्नीस पाई, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन आया था जीरो से लेके उन्नीस पाई साइन एक्स का इंटीग्रेशन। तो देखो भाई साहब उन्नीस पाई, अब भाई ये कितना होता है? दो पाई। कितना होता है? दो पाई। और हर दो पाई में एक लोब ऊपर बनता है और एक लोब नीचे बनता है, तो टोटल एरिया इन दोनों लोब का कितना हो गया? जीरो। बोलो यस और नो। तो ऐसे दो नाम अठारह, टू नाइन जा एटीन, To nine जा
Yes sir.
एटीन
एटीन, तो भाई मतलब टोटल नौ चक्कर तो इसके लगेंगे, दो दो पाई के नौ चक्कर हो गए तो अठारह पाई, और बाद में केवल कितना बचा?
Yes sir.
एक, मतलब अठारह मान लो यहाँ तक खत्म हो गया तो उसके बाद केवल एक आएगा।
एक
बोले ऐसा नो। और एक लोब का एरिया कितना होता है?
वन टू
टू। एक लोब का कितना होता है? टू। तो इसका आंसर होगा डायरेक्टली कितना? टू। क्लियर हो गया ना? तो इसका आंसर डायरेक्टली टू हो गया। विद इन सेकेंड आप इसका आंसर कर सकते हो, तो ये इसका फायदा हुआ करता है। चलो आगे की प्रॉपर्टी की बात करते हैं। ऑड फंक्शन तो हो गया, अब बात करते हैं इवन फंक्शन। अब किसकी बात करते हैं? इवन फंक्शन। देखो इवन फंक्शन क्या कहता है भाई, एक इवन फंक्शन में लेके बता देता हूं आपको इस प्रॉपर्टी को। F x equal to cos x, f x equal to cos x. ये देखो कॉस का ग्राफ, ये है कॉस का graph, minus pi by two से लेके बोलो प्लस पाई बाई टू। अब बोलो भाई साहब इधर का एरिया धनात्मक है कि ऋणात्मक?
धनात्मक
ऊपर का एरिया इधर का भी धनात्मक, इधर का भी क्या?
धनात्मक
मैं इंटीग्रेशन निकाल रहा हूं, मैं इंटीग्रेशन निकाल रहा हूं माइनस पाई बाई टू से लेके plus pi by two cos x d x. तो कॉस एक्स कैसा फलन है? इवन फंक्शन है, है कि नहीं है? तो f x equal to cos x होता है, तो f minus x equal to cos of minus x. और जानते हो सब लोग कॉस माइनस थीटा बराबर क्या होता है? कॉस थीटा, यानी कि कॉस एक्स हो जाएगा, माइनस साइन का कोई फर्क इसको नहीं पड़ता है। यस और नो? इसीलिए इधर का फलन भी धनात्मक जा रहा है और इधर का फलन भी क्या जा रहा है? धनात्मक जा रहा है। जा रहा है कि नहीं जा रहा है? तो आप ये बताओ कि मुझे इस पूरे का एरिया निकालना है तो क्या ये अप्रोच हो सकती है कि मैं एक तरफ का एरिया निकाल करके एक तरफ का इंटीग्रेशन करके इसको डबल फोल्ड कर दूं?
Yes sir.
यस और नो? भाई एक तरफ का एरिया निकाल करके अगर आप इसको डबल रोटेट कर दोगे तो वही एरिया तो पूरे का होगा कि नहीं होगा? तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ? मैं लिख सकता हूँ भाई साहब जीरो से लेके पाई बाई टू और यहाँ पे टू कर दो, ओके, और यहाँ पे क्या आ गया?
Two
कॉस एक्स डी एक्स। तो अब देखा जाए यदि फॉर्मूला तो माइनस पाई बाई टू से लेके प्लस पाई बाई टू, और अगर आपके पास इवन फंक्शन है एफ एक्स डी एक्स है तो ये क्या बन जाएगा?
pi by two
Two times zero to A, और यहाँ पे आएगा F x D x.
A D x
तो इवन फंक्शन जो होता है वो वाई अक्ष के अबाउट सममित होता है, वाई अक्ष के अबाउट सिमेट्रिक होता है।
about
समझ में आया?
Sir यदि कोई ऐसा फंक्शन है जो माइनस डालने पे ना तो ऑड दे रहा है ना इवन, तो
हम्म, तो ऐसे फंक्शन को बोलते हैं नाइदर इवन नाइदर ऑड। बहुत सारे फंक्शन होते हैं जो ना इवन होते हैं और ना ऑड होते हैं, तो उनका सवाल आपको नहीं आएगा, या आएगा तो नॉर्मल मेथड से हल कर देना। बट सारे फंक्शन इवन और ऑड नहीं होते हैं, कुछ फंक्शन होते हैं नाइदर इवन नॉर ऑड। तो ये हो गया एक प्रॉपर्टी, है ना। तो इवन ऑड वाली प्रॉपर्टी हो गई, दोनों पार्ट हमने डिस्कस कर लिया। अब एक प्रॉपर्टी और देखते हैं। देखिए मान लीजिए ये आपके पास में कोई फंक्शन है, हम्म, ये इस तरीके से, ओके, और इसके बाद ये देखिए कुछ ये हो गया, देखिए ओके, यहाँ से ये पॉइंट क्या है, ए है, और ये पॉइंट बी है, और ये पॉइंट क्या है, सी है।
C
तीन ये पॉइंट आपके पास है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का फलन की प्रकृति अलग है, मतलब पहला फलन ऑपरेट हो रहा है एफ वन एक्स, बोलो यस, और यहाँ से यहाँ तक ऑपरेट हो रहा है कितना भाई साहब, एफ टू एक्स, ठीक है ना।
F two x
और अब आपको कहा गया है इस पूरे को इंटीग्रेट करो, तो मतलब क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे कि जो बी है वो ए से लेके सी के बीच में है, जो बी है वो ए से लेके सी के बीच में है, और आपको कहा जा रहा है कि इसको इंटीग्रेट करना है। तो पहले हमें फलन को देखो, जो बी का मान है वो ए से लेके सी के कहाँ है, बीच में है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इस पूरे फलन का समाकलन? सबसे पहले कहाँ तक जाएंगे बोलो, ए से लेके बी तक, और ए से लेके बी तक किसका इंटीग्रेशन होगा,
से बी तक
F one
एफ वन एक्स का, या है ना, एफ वन एक्स का इंटीग्रेशन होगा एक्स के रिस्पेक्ट में। फिर इसके बाद बी से लेके किसका होगा, सी तक का, तो बी से लेकर के सी तक का इंटीग्रेशन लगाइए, और कौन सा फंक्शन आएगा, F two x, ठीक है ना।
plus F two x
तो आप जो फलन कंप्लीट था आपके पास एफ एक्स, इस कंप्लीट फलन का नाम क्या दे दिया था, एफ एक्स, क्या नाम दे दिया था, एफ एक्स, और ए से लेके सी तक बोल दिया गया था। तो आपकी जिम्मेदारी है कि इसको दो पार्ट में बदलो, है ना, इसको दो पार्ट में बदलिए, ये आपकी जिम्मेदारी है। अब ये कहाँ पर इस्तेमाल होता है? इस टेक्निक का सबसे ज़्यादा कहाँ पर इस्तेमाल होगा? बच्चों, इस टेक्निक का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होगा मॉडुलस फ़ंक्शन में। कहाँ पर?
मॉडुलस
मॉडुलस फ़ंक्शन में। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ एक क्वेश्चन कि जैसे मान लीजिए आपके पास है modulus x minus five, x minus five और वन से लेके सेवन तक इंटीग्रेशन दे दिया गया है। लो भाई, वन से लेकर के सेवन तक। अब आपको पता है कि भाई साहब मॉडुलस एक्स माइनस फाइव मतलब दो मायने, एक पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव और एक negative x minus five.
X minus
बोलो हाँ या ना? पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव कब? जब अंदर का माल ज़ीरो से बड़ा होगा। बोलो हाँ या ना? मतलब अंदर का माल क्या है? X minus five greater than zero, मतलब एक्स ग्रेटर देन फाइव, तो मतलब एक्स पाँच से बड़े के लिए, बेटा माइन एक्स इधर जाएगा तो फाइव हो जाएगा ना, प्लस फाइव होता तो होता, तो एक्स का मान पाँच से बड़े होने के लिए ये हो जाएगा, बोलो हाँ, और इसका उल्टा एक्स का मान पाँच से छोटे होने के लिए ये हो जाएगा, बोलो हाँ है ना।
yes yes
और ब्रेक कहाँ पर करता है? अंदर का माल ज़ीरो के बराबर कर दो, वहाँ पे ब्रेक हो जाएगा, तो एक्स माइनस फाइव बराबर कितना? ज़ीरो, तो एक्स इक्वल टू कितना? पाँच, तो पाँच इसका ब्रेकिंग पॉइंट है। पाँच इसका क्या है? मतलब पाँच के अक्रॉस जो फ़ंक्शन है नुक्की मारेगा, यहाँ पे नोक बनाएगा, और पाँच के पीछे ये स्वरूप और पाँच के आगे ये स्वरूप। बोलो यस और नो, क्लियर हुआ भाई? पाँच के पीछे इसका आउटपुट जो है निगेटिव आ रहा है और पाँच के आगे क्या आ रहा है? पॉजिटिव आ रहा है। ये देखो ना, पाँच के पीछे निगेटिव है और पाँच के आगे क्या है? पॉजिटिव। तो भाई साहब अपना ब्रेकिंग पॉइंट है पाँच। क्या है ब्रेकिंग पॉइंट? पाँच। तो कुल मिला के ये समझ लो, ये माइनस वन से शुरू हुआ, बोलो खत्म कहाँ पे हुआ? सात पर, और बीच में कितना? पाँच। तो दो स्टेशन बनेंगे, एक बनेगा माइनस वन से लेके कितना? पाँच,
तो वन है माइनस वन का।
वन है, वन है, तो वन से लेके कितना? पाँच, है ना, वन से लेके पाँच। अब वन से लेके पाँच के बीच में x minus five किसमें ब्रेक होगा? बोलो पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव में होगा कि नहीं होगा?
यस सर माइनस फाइव
तो पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव का डी एक्स। फिर पाँच से लेके कहाँ?
सात।
सात। एक मिनट गलती कर दी, पाँच से लेस के लिए नेगेटिव होगा भाई साहब, निगेटिव ग्रेटर देन है और ये क्या है? लेस है, तो पाँच से कम के लिए नेगेटिव पे ब्रेक होगा और पाँच से बड़े के लिए किस पे ब्रेक होगा?
पॉजिटिव
पॉजिटिव पे। तो पाँच से सात के लिए होगा पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव का डी एक्स।
ये
समझ में आया? तो इस प्रॉपर्टी का सर्वाधिक इस्तेमाल जो होगा आपके सिलेबस में मॉडुलस फ़ंक्शन को हल करने के लिए किया जाएगा, ठीक है ना, मापांक फलनों को हल करने के लिए किया जाएगा। बोले क्लियर?
Yes sir.
चलो भाई ये हो गया। अगला सॉल्व करते हैं। हम्म, अगली प्रॉपर्टी देखिए। अगली प्रॉपर्टी ये है कि अगर आपके पास जीरो से लेकर के टू ए तक की लिमिट दी गई है, जीरो से लेकर के टू ए तक की लिमिट दी गई है, तो आप यहाँ का टू बाहर निकाल सकते हो।
टू ए तक के लिए।
अंदर देखो फंक्शन आपके पास है एफ एक्स डी एक्स, ये आपके पास जीरो से लेकर टू ए दिया गया है और f x d x. For example के लिए जीरो से लेके पाई,
Yes sir.
Sine x d x, ठीक है? ज़ीरो से लेके pi sine x d x. अब इसको टू ए के रूप में देखना चाहते हो तो आप इसको देखो, ज़ीरो से लेके two pi by two sine x d x, clear है? ज़ीरो से लेके two pi by two sine x d x. अब देखो जरा ग्राफ देखो साइन एक्स का, ये है ज़ीरो से लेके पाई का ग्राफ, है कि नहीं है? और ये बीच में क्या है? पाई बाई टू, ये बीच में क्या है?
Pi by two.
Pi by two. क्या इधर का पार्ट का इंटीग्रेशन इधर के पार्ट के इंटीग्रेशन के बराबर है कि नहीं है?
Yes sir.
तो मैं इसको लिख सकता हूं, इसका दो बाहर ले लो, क्या ले लो? दो बाहर, दो बाहर, जीरो से लेके pi by two
Sine x d x.
sine x d x. अब ये तो आपने ग्राफिकली देख लिया। अब अपन इसमें कैसे पता लगाएँ कि ये चीज़ लगेगी कि नहीं लगेगी? तो आपको क्या करना है, आपको हर बार निकालना है टू ए माइनस एक्स का function, f of two a minus x, f of two a minus x निकालना है। तो दो बातें होंगी, या तो f of two a minus x f x आएगा, क्या आएगा? और या तो f of two a minus x कितना आएगा, माइनस एफ एक्स, क्या आएगा? माइनस। अगर एफ एक्स आ गया तो जो आपका इंटीग्रेशन में होगा टू बाहर आएगा और लिमिट टूट जाएगी जीरो से लेके ए, टू बाहर आ जाएगा ये वाला और लिमिट टूट जाएगी जीरो से लेके ए, और जो आपका फंक्शन था उसको इंटीग्रेट कर दो। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपके पास एफ एक्स कितना है बेटा, साइन एक्स है, है ना साइन एक्स, एफ एक्स यहाँ पे साइन एक्स है, और f of two a minus x, तो टू ए की वैल्यू कितनी है, पाई, तो पाई माइनस एक्स किया तो ये कितना हो गया, साइन का पाई माइनस एक्स।
Sine x.
बताइए साइन पाई माइनस एक्स कितना होता है, साइन एक्स होता है। अरे वाह, मतलब ये कितना आ गया, एफ एक्स आ गया, मतलब f of two a minus x equal to f x ही हो गया। तो इसका टू बाहर निकाल लोगे तो जैसे पाई बाई टू का टू बाहर निकालोगे तो क्या बच जाएगा, जीरो से लेके पाई बाई टू। क्लियर है? और अगर माइनस एफ एक्स आएगा तो आँख मूंद करके आंसर कितना रख दो, जीरो। ठीक है ना। अगर आपके पास माइनस एफ एक्स है तो आंसर इसका जीरो रख दीजिए। एक एग्जाम्पल ले लेता हूं, देखिए आपके पास में, आपके पास में एग्जाम्पल है जीरो से लेके पाई, पाई को मैं लिखता हूं जानबूझ करके टू पाई बाई टू, और ये आपके पास करना है cos x d x, cos x d x. चलिए, तो f of two a minus x मतलब cos of two pi by two बोले तो पाई माइनस एक्स। आप जानते हो cos two pi, pi minus x कितना होता है, माइनस कॉस एक्स, हाँ या ना। तो ये कितना निकल गया, माइनस एक्स हुआ कि नहीं हुआ, माइनस एफ एक्स हुआ ना, और माइनस एफ एक्स का इंटीग्रेशन कितना होगा, जीरो। तो ये हो गई आपकी सारी की सारी प्रॉपर्टीज फिनिश, ठीक है ना। और इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके आप जो है डेफिनेट इंटीग्रेशन का कोई भी सवाल लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए।